Good morning students, I welcome you class senior के जी, start is class with EBS subject EBS subject में हम पार्चेट बॉडिस हम सीख चुके थे, EBS में पार्चेट बॉडिस ने वो हम सीख चुके थे अब हम क्या लिखेंगे? मैस दो फोलोविंग मैस दो, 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 मैस दो यहां पर हम आइस बनाएंगे आइस ने यहां पर नोस यहां को यह यहां आइस बनाइए लेग और माउख और हमें वन्यू प्रिवट्री 3, 4, 5, 4, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 हम नहीं लिखए हैं यह पर हम लिखेंगी यह यह पर लिखेंगी आई मॉष नोज Leg और hand तो यहाँ पर हम क्या करेंगे? Match the following Following में eyes Eyes कहाँ पे है? बोलो Eyes कहाँ पे है? यह रहे E by E-S Nose N-O-S-E Nose Following कहाँ इस फोलो इर E-A-R-E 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 Hand H-A-N-D-S Hand Leg L-E-G-S Leg Mouth M-O-U-T-H Mouth बच्चो यह वाला Sam Homework Two time Match the following हमने लिंदिया अब हम लिखेंगे See the picture See the picture And write their name मतलब के See the picture And Right There Right there Name मतलब के हम यहाँ पे picture बनाएगे और आपको उसका English मतलब के वो नाम लिखना है वो spelling में जो मैंने सिखाए वो लिखना है आपको यहाँ ईयाँ मुर्ड ले ले अनुम मन अमाओ उर आपको आपको जो के आपको बु्षण आपको यहां पे लिखना है तो यह का स्पैलिंग बच्चों क्या होता है बोलोगे आप यह का स्पैलिंग क्या है E, Y, E, S मतलब के E, Y, E, S यह आइस आइस का स्वर्य हम आइस का पेले हम लिखेंगे E, Y, E, S आइस और यह का है E, A, R, S मतलब पेले हम आइस का स्पैलिंग लिखेंगे E, Y, E, S यह आइस E, A, R, S आइस नोज नोज का स्पैलिंग आप बोलोगे N, O, S, E नोज N, O, S, E नोज लेक का बोलोगे लेक का स्पैलिंग क्या है बच्चो L, E, G, S लेक्स L, E, G, S माउथ माउथ का स्पैलिंग बच्चो आप बोल पाओगे M, O, D, U M, O, T, H M, O, U, T, H M, O, U, T, H माउथ और लास्ट में है हैंड हैंड का स्पैलिंग आप बोलोगे H, A, N, D, S हैंड H, A, N, D, S हैंड यह वाला भी Sam, Home, Work 5, 10 आपको यह वाला Parchers, Models का नाम आपको लिखना है और आपको उमरलोग पर जो भी है एप स्पैलिंग आपको अपने द्यान में लेना है और आपको एप स्पैलिंग सिखना है स्पैलिंग हमें जुनियर के जी में हमने सीख लिया था सिनियर के जी में भी हम सिखेंगे स्पैलिंग पर अब लिखना सिखना है पहले हम spelling ही read करते थे Thank you students